Hello students, good morning. Welcome to your own YouTube channel Learn English with Pradeep. I am Pradeep Kushwaha. Students, previous class में हम लोगों ने कॉम्प्लेक्स सेंटेंस जाना था। हमने जाना था कॉम्प्लेक्स सेंटेंस को दो भागों में बांटा जाता है, प्रिंसिपल क्लॉज और सबऑर्डिनेट क्लॉज। हमने लास्ट की क्लास में सबऑर्डिनेट क्लॉज को बताया था कि सबऑर्डिनेट क्लॉज को तीन भागों में बांटा गया है। कौन कौन सा? नाउन क्लॉज, Adjective Clause और एडवर्ब क्लॉज। तो आज की क्लास हम लोग Adjective Clause का अध्ययन करेंगे, विशेषण उपवाक्य। तो स्टूडेंट्स, विशेषण उपवाक्य वो उपवाक्य होते हैं जो एक प्रकार से ऐसे ऐसे क्लॉजेस जो एडजेक्टिव का कार्य करते हैं, अर्थात नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताते हैं। ऐसे क्लॉजेस जो नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताते हैं उन्हें हम Adjective Clauses कहते हैं। याद रहेगा, विशेषण उपवाक्य वे उपवाक्य होते हैं जो संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताते हैं। तो पहले एग्जाम्पल से समझने का प्रयास करते हैं। तो पहले इसको एग्जाम्पल के द्वारा समझने का प्रयास करते हैं। जैसे हमारा पहला एग्जाम्पल है, मैं उस आदमी को जानता हूँ जिसने तुम्हारी घड़ी चुराई थी। मैं उस आदमी को जानता हूँ जिसने तुम्हारी घड़ी चुराई थी। तो I know the man who stole your watch. I know the man who stole your watch. यहाँ पर देखिए, हु स्टोल योर वॉच, जिसने तुम्हारी घड़ी चुराई थी, या किसको इंडिकेट कर रहा है? I know the man, मैं उस आदमी को जानता हूँ, अर्थात उस आदमी, अर्थात मैन। मैन क्या है यहाँ पर? नाउन है। तो क्या हमने, क्या हम पढ़ रहे हैं? Adjective Clause. तो ऐसे क्लॉज, ऐसे क्लॉजेस जो नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताते हैं उन्हें Adjective Clause कहते हैं। ठीक है ना। तो यहाँ पर ये हमारा एक प्रकार से नाउन हो गया और ये हमारा जो है Adjective Clauses है और ये नाउन की विशेषता बता रहा है, इसलिए ये Adjective Clause है। ये पूरा क्लॉज हो गया हमारा और ये क्लॉज किसकी विशेषता बता रहा है? नाउन की विशेषता बता रहा है, इसलिए ये हमारा हो गया Adjective Clause. ठीक है ना। और इसे हम लोग मेन, मेन या प्रिंसिपल क्लॉज कहते हैं और इसे हम लोग सबऑर्डिनेट या आश्रित उपवाक्य भी कहते हैं। अगर कोई पूछे कौन, कौन सा इसमें प्रिंसिपल क्लॉज है तो आप बताओगे I know the man, मैं आदमी को, मैं उस आदमी को जानता हूँ। अगर कोई पूछे सबऑर्डिनेट क्लॉज कौन सा है तो आप बताओगे हु स्टोल योर वॉच, जो आपकी घड़ी चुराया था। ठीक है ना। उसी प्रकार से सेकेंड एग्जाम्पल देखते हैं। एक प्रकार से आप चाहें तो इसको, इस वीडियो को स्पीकिंग क्लास के तौर पर भी ले सकते हैं। आप अपने, अपने अनुसार सेंटेंसेस को लर्न कर सकते हैं, इसके, इसके कॉन्सेप्ट को लर्न कर सकते हैं। जैसे दूसरा नियम कहता है, यह वही गांव है जहां मैं पैदा हुआ था। This is the village where I was born. This is the village, ये वही गांव है जहां पर मैं पैदा हुआ था। तो दिस इज़ द विलेज, ये वही गांव है। ये हमारा प्रिंसिपल क्लॉज हो गया, वेयर आई वाज बॉर्न, जहाँ पर मैं पैदा हुआ था। तो अर्थात ये पूर्ण रूप से हमारे प्रिंसिपल क्लॉज पर आश्रित है, इसलिए ये प्रिंसिपल क्लॉज और ये सबऑर्डिनेट क्लॉज हो गया। अब सबऑर्डिनेट क्लॉज किस प्रकार का है? तो वेयर आई वाज बॉर्न, जहाँ मैं पैदा हुआ था। कहाँ? विलेज, गांव के बारे में बात कर रहा है। गांव क्या है, विलेज क्या है, स्थानवाची है। तो हमारा ये नाउन, नाउन का कार्य करेगा। नाउन क्या होता है? Noun is the name of any person, animal, place or thing. जिन शब्दों से किसी जिन सब व्यक्ति, किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, प्राणी या भाव का बोध होता है जिन शब्दों से, वो क्या कहलाते हैं? नाउन कहलाते हैं। तो यहाँ पर ये हमारा जो क्लॉज है, ये क्लॉज नाउन की विशेषता बता रहा है। तो ये किस प्रकार का क्लॉज होगा? Adjective Clause होगा, ठीक है ना। उसी प्रकार से थर्ड एग्जाम्पल देख लेते हैं। तीसरा एग्जाम्पल कहता है कि यही समय है जब तुमको पढ़ना चाहिए। This is the time when you should read, this is the time when you should read. ये वही समय है जब तुम्हें पढ़ना चाहिए। देखिए, this is the time, ये वही समय है जब तुम्हें पढ़ना चाहिए। When you should read, when you should read किस पर इंडिकेट कर रहा है? ये वही समय, अर्थात ये भी एक प्रकार से नाउन को इंडिकेट कर रहा है। तो यहाँ पर भी when you should read, जब तुम्हें पढ़ना चाहिए, ठीक है ना। तो इसको समझिएगा। दूसरा चौथा एग्जाम्पल देखते हैं। क्या तुम कारण जानते हो कि वह क्यों अनुत्तीर्ण हो गया? क्या तुम कारण जानते हो कि वह क्यों अनुत्तीर्ण हो गया? इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे, do you know the reason why he failed, do you know the reason why he failed. यहाँ पर आपका do you know the reason, क्या तुम कारण जानते हो, यह हमारा हो गया प्रिंसिपल क्लॉज। और वाई ही फेल्ड, कि वह क्यों फेल हो गया, यह हो गया हमारा सबऑर्डिनेट क्लॉज। तो यहाँ पर ये आश्रित है इस पर, और ये एक प्रकार से नाउन का कार्य कर रहे हैं। ये नाउन हो गया। आई वाई ही फेल्ड, रीज़न के बारे में डिस्कस कर रहा है कि वह क्यों फेल हो गया। तो यहाँ पर ये हमारा क्लॉज एडजेक्टिव कार्य कर रहा है, क्योंकि ये नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बता रहा है। उसी प्रकार से पांचवा एग्जाम्पल कहता है, यह वही पुस्तक है जो तुमने कल पढ़ी थी। This is the book you read yesterday, this is the book you read yesterday. Read है, ओके, ये पास्ट इंडिफिनिट है। वर्ब की सेकेंड फॉर्म में रीड रेड रेड बोलते हैं, लेकिन स्पेलिंग आपका रीड ही रहता है, आर ई ए डी ही रहता है। This is the book that you read yesterday, आप दैट लगा सकते हैं, नहीं भी लगा सकते हैं। तो this is the book that you read yesterday, ये वही पुस्तक है जो तुमने कल पढ़ी थी। दैट जो, यहाँ पर दैट जो का प्रयोग कर दें, करें भी ना करें चलेगा, लेकिन कर देते हैं यहाँ पे। तो that you read yesterday हमारा हो गया सबऑर्डिनेट, और दिस इज़ द बुक ये हो गया प्रिंसिपल। तो ये हमारा किस प्रकार का क्लॉज है? ये हमारा है क्योंकि यहाँ पर दैट यू रेड यस्टरडे, जो तुमने कल पढ़ी थी, क्या पढ़ी थी? पुस्तक पढ़ी थी। तो पुस्तक क्या है? नाउन है। तो अर्थात ये क्लॉज नाउन की विशेषता बता रहा है, और जो क्लॉज नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताएगा वो Adjective Clause होता है। तो यहाँ पर भी that you read yesterday adjective clause होता है। छठा एग्जाम्पल देखते हैं, ऐसे लड़कों के साथ मत रहो जो अपना समय नष्ट करते हैं। Do not live with such students who waste their time. तो do not live with such student who waste their time, कैसे बनाएंगे इसको समझेंगे हम लोग। Do not waste, do not live with such man, ऐसे लोगों के साथ मत रहो। हम चाहें तो इसको फुल स्टॉप लगा करके कंप्लीट सेंटेंस बना सकते हैं, और ये, ये कौन सा क्लॉज होगा? प्रिंसिपल क्लॉज कहलाएगा। लेकिन हु वेस्ट their time, जो अपना समय बर्बाद करते हैं। यह अपना भाव स्पष्ट तो दे रहा है लेकिन कंप्लीट सेंटेंस नहीं है, इसलिए यह आश्रित है प्रिंसिपल क्लॉज पर। और who waste their time, जो अपना समय बर्बाद करते हैं। कौन अपना समय बर्बाद करते हैं? स्टूडेंट्स के बारे में बात कर रहा है। तो स्टूडेंट्स क्या है? नाउन हो गए हैं। तो यहाँ पर ये ये क्लॉज किसकी विशेषता बता रहा है? नाउन की विशेषता बता रहा है, इसलिए ये हमारा Adjective Clause होगा। Adjective Clause, एडजेक्टिव क्या होता है? Adjective are the word which qualify a noun और प्रोनाउन। एडजेक्टिव वे शब्द होते हैं जो नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताते हैं, ठीक है ना। तो उसी प्रकार अगला देख लेते हैं। और सातवां एग्जाम्पल देखिए। सातवां एग्जाम्पल कहता है वह लड़की जिसकी पुस्तक खो गई है बहुत निर्धन है। The girl whose book is lost is very poor. यहाँ पर the girl is very poor, ये हमारा प्रिंसिपल क्लॉज होगा। बीच में आ गया subordinate clause. The girl is very poor, वह लड़की बहुत गरीब है। Who lost, whose book is lost, जिसकी बुक खो गई है। और ये वाला क्या है? ये वाला होगा हमारा सबऑर्डिनेट क्लॉज। जिसकी पुस्तक खो गई, किसकी पुस्तक खो गई है? गर्ल की पुस्तक खो गई है ना। तो ये किस पर आश्रित हो रहा है, किसके बारे में बात कर रहा है? गर्ल के बारे में, लड़की के बारे में बात कर। लड़की क्या है? लड़की नाउन है। तो इससे स्पष्ट है कि जो क्लॉज नाउन की बात करते हैं, नाउन के बारे में क्वालिफाई कराते हैं, वे Adjective Clause कहलाते हैं। तो यहाँ पर whose book is lost adjective clause है। आगे बढ़ते हैं, अब इसके नियम की बात कर चर्चा कर लेते हैं। इनके नियमों को जानना भी महत्वपूर्ण है। जिस प्रकार से हमने एग्जाम्पल द्वारा बहुत कुछ समझ लिया है, हमने समझा नाउन क्लॉज क्या होता है, हमने समझा Adjective Clause क्या होता है, और थोड़ा सा नियम की भी चर्चा कर लेते हैं। इसमें से पहला नियम कहता है Adjective Clause प्रिंसिपल क्लॉज में आए हुए नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताता है। अतः Adjective Clause से पहले नाउन या प्रोनाउन का आना आवश्यक है। एग्जाम्पल में दिया भी हुआ था। दूसरा एग्जाम्पल क्या, दूसरा रूल कहता है Adjective Clause साधारणतः किसी relative pronoun who, whose, whom, which, that या रिलेटिव एडवर्ब when, where और वाई से प्रारंभ होते हैं। एग्जाम्पल में आपने देखा भी ना, कुछ सेंटेंस who, whose या विच से या दैट से प्रारंभ हो रहे हैं, कुछ व्हेन और वेयर या वाई से भी प्रारंभ हो रहे हैं। इसी प्रकार से तीसरा नियम कहता है यदि पहले किसी नाउन में सच या सेम हो, सेम है तो Adjective Clause एज से प्रारंभ होता है। जैसे एग्जाम्पल नंबर सिक्स में आपने देखा था, एग्जाम्पल नंबर सिक्स में आपने देखा था कैसे, देखिए एग्जाम्पल नंबर सिक्स कहता है ना, हम्म एग्जाम्पल नंबर सिक्स आपने देखा था, उदाहरण क्या कहता है एग्जाम्पल नंबर सिक्स कहता है यदि पहले क्लॉज में सच या सेम है तो Adjective Clause एज से प्रारंभ होता है, ठीक है ना। देख लेते हैं यहाँ पर एग्जाम्पल नंबर सिक्स देखिए। एग्जाम्पल नंबर सिक्स कहता है ना, do do not live with such students who waste their time. यहाँ पर सच का यूज़ किया गया है, यहाँ पर एज या हु लगा सकते हैं, यहाँ पर हमने हु का प्रयोग करके बना दिया है।
समझिएगा इसको। तो इस प्रकार से स्पष्ट है कि Adjective Clause का हिंदी में अर्थ जो, जो कि, जिसने, जिसे, जब, जहाँ आदि शब्दों से प्रारंभ होता है। जब हम लोग इसका अर्थ निकालेंगे, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं ना, जैसे पहला एग्जाम्पल में कहता है, पहला एग्जाम्पल देखिए यहाँ पर जो या जिसने अर्थ आ रहा है, दूसरे एग्जाम्पल में जहाँ या जिसने या जो अर्थ आ रहा है, उसी प्रकार तीसरा एग्जाम्पल में भी देख लीजिए जब आ रहा है, चौथे में भी की आ रहा है, जो आ रहा है, इसी प्रकार से जो आ रहा है, इसी प्रकार से जिसकी है, है ना। इससे स्पष्ट हो रहा है कि हिंदी वाक्यों में इसमें क्या शब्द आता है। हिंदी वाक्यों में अर्थ निकालने पर इसमें जो, जो कि, जिसने, जिसे, जब, जहाँ आदि शब्द होते हैं। अगर ऐसा है तो हमारे Adjective Clause कहलाते हैं। सो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए thanks for watching the video. जय हिंद।